संगठन कौशल पुस्तक राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के तेजस्वी प्रचारक एवं अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के विश्वकर्मा कहे जाने वाले श्री यशवंत राव केलकर जी के जीवन पर आधारित है। श्री यशवंत राव केलकर जी संगठन कौशल के महाज्ञाता थे। उन्होंने ही संगठन शास्त्र को मानवीय पहलुओं के साथ जोड़कर उसके विराट स्वरूप को परिलक्षित किया। सामाजिक जीवन में उन्होंने परिश्रम, ध्येय निष्ठा, समर्पण एवं सम्मान भाव के साथ कार्य किया। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ में श्री यशवंत राव केलकर जी के साथ कार्य करने वाले अनेक विद्वानों ने इस पुस्तक में अपने अपने संस्मरणों का उल्लेख किया है। श्री राजकुमार भाटिया, मिलिंद मराठे, सुधीर जोगलेकर एवं अरुण करमरकर द्वारा संपादित यह पुस्तक केलकर जी के जीवन से जुड़ी अद्वितीय प्रसंगों की मिसाल है। संगठन कौशल पुस्तक में बत्तीस अध्याय हैं, सभी एक से बढ़कर एक हैं। पुस्तक के प्रमुख अध्यायों में संगठक यशवंत राव केलकर, संगठनकर्ता, मानव के कुशल शिल्पकार, हर कार्यकर्ता का ख्याल, अनोखी कार्यशैली के धनी, संगठन शिल्पी, व्यस्तता में व्यवस्था, प्रवास से संबंधित एक पत्र, सच्चा प्रजातांत्रिक संगठन और संगठक एवं व्यक्तित्व की परख जैसे महत्वपूर्ण अध्याय शामिल हैं। संगठन कौशल पुस्तक में अनेक विद्वानों द्वारा श्री यशवंत राव केलकर जी के व्यक्तित्व एवं उनकी कार्यशैली का उल्लेख किया गया है। वे कार्यकर्ता को यंत्र का पुर्जा नहीं, एक मानवीय इकाई मानते थे। उनका आग्रह था कि उसे मनुष्य के रूप में ही समझ लेना आवश्यक है। इसी धारणा के कारण प्रत्येक कार्यकर्ता के अंतरंग में प्रवेश कर उसे उदार आदान प्रदान का अवसर दे सके। हरेक को विश्वास था कि अपने से बड़ी से बड़ी गलती होने पर भी वे उसे माँ के समान ही पाएंगे। साथ ही वे उसका आत्मविश्वास भी जगाते थे कि तुम कुछ कम नहीं हो। संगठन कौशल पुस्तक में श्री यशवंत राव केलकर जी के अद्भुत संगठन कौशल के अनेक उदाहरण दिए गए हैं। वह संगठन की सफलता त्रिसूत्र को मानते थे: पूर्व योजना, योजना का विवरण एवं योजना का रूपांतरण। किसी भी आयोजन से पूर्व वह एक छोटी पुस्तक तैयार करते जिसमें सभी छोटी बड़ी बातों को शामिल किया जाता एवं उनके दायित्व निर्वहन का जिम्मा कार्यकर्ताओं को सौंपा जाता था।
माचिस, मोमबत्ती से लेकर दीपक के लिए तेल एवं वंदे मातरम का गायन, माइक से लेकर अन्य सभी व्यवस्थाओं को वह बेहद सुचारू रूप से संपन्न कराते थे। वह अपने हर कार्यक्रम में मेधावी कार्यकर्ताओं की सराहना करते थे। श्री यशवंत राव केलकर जी कार्यकर्ताओं को संभाल कर रखते थे। कार्यकर्ता को एक मनुष्य के नाते समझना, परखना, उसकी क्षमताओं तथा गुणों का विकास करना, उसमें प्रेरणा भरना, यह उनका विशिष्ट गुण था। वह अक्सर कहा करते थे, आपल माणसांच काम आहे, अर्थात अपना काम मनुष्यों का है, मनुष्य सर्वप्रथम काम तो होता ही रहेगा। व्यक्ति को व्यक्ति के नाते देखना चाहिए। आज के उपयोगितावाद के निर्मम माहौल में कार्यकर्ता संगठन के लिए कितना उपयुक्त है, यह जरा भी न सोचते हुए वे प्रत्येक से मित्र के नाते, मनुष्यता के नाते बातचीत करते थे। संगठन कौशल पुस्तक में श्री यशवंत राव केलकर जी से जुड़े अनेक ऐसे प्रसंग हैं जिन्हें पढ़कर लगता है कि वह अगर एक पारखी संगठनकर्ता थे तो उनके हृदय में अपने कार्यकर्ताओं के प्रति अपार स्नेह भी था। एक कार्यकर्ता की वह कार्यालय में प्रातः नौ बजे से प्रतीक्षा कर रहे थे। जब वह कार्यालय पहुंची और बताया कि माताजी के स्वास्थ्य के कारण आने में विलंब हुआ, इस पर जब उन्होंने माताजी के स्वास्थ्य का हाल जाना तो उनकी आंखों से आंसुओं की धार बहने लगी, जिसके बाद उन्होंने कहा कि जब तक माताजी पूर्ण ठीक न हो जाती तब तक आपको सुबह जल्दी कार्यालय आने की आवश्यकता नहीं है। इस तरह का आत्मीय संबंध केलकर जी का अधिकांश कार्यकर्ताओं के साथ रहा। श्री यशवंत राव केलकर जी से अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद की तीन पीढ़ियों को प्रत्यक्ष तौर पर सीखने का अवसर मिला। उन्नीस सौ अंठानवे से उन्नीस सौ सत्तासी तक यह क्रम निरंतरता के साथ चलता रहा। उनके सामने परिषद का हर कार्यकर्ता मन खोलकर बात करता था। आज अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद का जो वृक्ष है उसे खाद पानी देने का अमूल्य कार्य केलकर जी ने ही किया था। वे अपने स्नेह के धागे से हर कार्यकर्ता को जोड़कर रखते थे एवं अभिभावक के तौर पर उसका ध्यान करते थे। संगठन कौशल पुस्तक में अनेक ऐसे पहलुओं का वर्णन है जो श्री यशवंत राव केलकर जी की कार्यशैली से जुड़े हैं। संगठन शास्त्र के ऐसे अनेक अद्भुत पहलू केलकर जी ने परिभाषित किए एवं स्वयं के नित्य व्यवहार के उदाहरण प्रस्तुत करते हुए कार्यकर्ताओं के अंतरंग में उन सूत्रों को उतारने का सार्थक प्रयास भी किए। सहयोगियों को संगठन विस्तार एवं मजबूती के लिए प्रेरित करने की उनकी पद्धति इस प्रकार प्रभावी थी कि कोई विशेष प्रशिक्षण का आविर्भाव न रखते हुए भी वह वो सबका संगठन कौशल पुस्तक वास्तव में श्री यशवंत राव केलकर जी के विराट व्यक्तित्व एवं उनके उदार दृष्टिकोण को परिलक्षित करती है। एक प्रसंग उन्नीस सौ अठहत्तर का है। उन दिनों श्री केलकर जी केवल एक वक्त ही भोजन करते थे। एक बार पुणे में एक कार्यकर्ता के साथ वह स्कूटर पर दिन भर भ्रमण पर रहे। पूरा दिन घूमने के बाद शाम को वह जब अपने निवास पर पहुंचे तो उन्होंने कार्यकर्ता से पूछा, भोजन कहाँ करोगे? कार्यकर्ता ने उत्तर दिया, भोजन करने का मन नहीं है, मेस भी बंद हो गया होगा, सुबह ही भोजन करूंगा। यह सुनकर केलकर जी ने फौरन अपने जूते पहने और उन्हें लेकर पास के रेस्टोरेंट पहुंचे और उनके लिए भोजन की थाली मंगाई एवं स्वयं कॉफ़ी पी। भोजन के बाद उन्होंने कार्यकर्ता को समझाया कि आपकी उम्र एक वक्त का भोजन करने की नहीं है, आपको अभी बहुत कार्य करने हैं। इस तरह के गौरवशाली आत्मीय प्रसंग इस पुस्तक की अध्ययनशीलता को और ज़्यादा व्यापक करते हैं। वास्तव में केलकर जी अति सामान्य दिखने वाले एक असाधारण महापुरुष थे। सिपाही के वेश में वे एक सेनापति थे, मगर वे सेनापति इसलिए नहीं थे कि उन्हें पद पर नियुक्त किया गया था, अपितु इसलिए थे क्योंकि उनके संपर्क में आने वाले कार्यकर्ता उन्हें ऐसा मानते थे। उन्होंने एक आदर्शवादी, त्यागमय, परिश्रमी एवं स्नेहपूर्ण आचरण अपनाकर सेनापति का नैतिक अधिकार अर्जित किया था। उनकी मान्यता थी कि सच्चा सेनापति अथवा नेता वही हो सकता है जिसके चरित्र में कोई दोष न हो और जो स्वयं के आदर्श से शेष लोगों को प्रभावित कर सके। संगठन कौशल पुस्तक के केंद्र बिंदु श्री यशवंत राव केलकर जी राष्ट्र एवं संगठन के प्रति समर्पित व्यक्तित्व थे। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के अनेक वरिष्ठ कार्यकर्ताओं को उन्होंने गढ़ने का काम किया। एक साधारण से कार्यकर्ताओं को कैसे सक्षम और सर्वगुण संपन्न बनाया जा सकता है, यह मानवीय गुण उनके ही अंदर थे। संगठन कौशल पुस्तक उनके जीवन के विभिन्न पहलुओं पर विस्तार से उल्लेख करती है। संगठन में कार्य करने वाले कार्यकर्ताओं को यह पुस्तक जरूर पढ़नी चाहिए। इस पुस्तक के मूल्य एक सौ पचहत्तर रुपये है। आप एक बार यह पुस्तक अवश्य पढ़ें।
इस पुस्तक को खरीदने या अधिक जानकारी प्राप्त करने के लिए आप जयवीर सिंह जी से संपर्क कर सकते हैं। ईमेल आईडी है Sahitya Darpan Bharat at the rate Gmail dot com तथा मोबाइल एवं व्हाट्सएप नंबर है nine six five zero zero three three four three three, नौ छः पाँच शून्य शून्य तीन तीन चार तीन तीन।